कोई मेरे थुम्स तो अब नए मामना समने लगा इस प्रकार का है कि वहां के वैपारियों के साथ थगी की जारी है लिए पारी की जारी जिसके वह आर्थी परेशानियों सब्सक्राइब कर रहे हैं तो सब्सक्राइब किसी को बदनाम नहीं करते अगर आप उपना पक्ष अपना चाहिए तो आप खुलके मीडिया के सामने आ सकते हैं ना की इस तरिके से आप पत्रकारों पर या फिर नूस पर सवाल ठा सकते हैं मैं उलास नगर वालों को बताना चाहता हूं कि मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूं और मुझे इतना परिशान कर दिया है न्यूस वालों ने रोज मेरे बारे में घड़ी घड़ी न्यूस दाज रहे हैं हमारे फोटो वाइरल कर रहे हैं क्या इनको हक है हमारे फोटो डालन है यह अदिला बाद वाले की बात कर रहे हैं अदिला बाद वाले की में दोनों एलार सेंड कर रहा हूं कि सेवेंटी फायआओजन वाले हमारे शौप पर खुद आये थे को कि रहेEX ऐसे ही किसी को पताम ना करें अकिन हैं तो ऐसे मड़ी पुरा मामला किया है इसके बारे माथ कि जांकारी के लिए वाज़ाद में हमारे साथ मोरली खटवानी जी मौझूद है क्यों कि इन्हों ने इस मामले को जब उजागर किया था कई व्यापारी इनके पाशिगायद लेकिया थे उन्हों ने बताया थै किस तरीके से उनके साथ जो है है फेली हो रही है उनको परशानियों को सामना करना पट्रवादाय सबस्राइब करते हैं कि क्या पूरा मामला और इस मामले की शुरुआत कहां से होती है कि देखिए मैं 25 साल से पत्रकारी तामी हूँ और जीनुद्योग से मेरे बहुत सारे मित्रे हैं नहीं से जुड़ा हूँ जो हमारे बहुत सारे दोस्त हैं जो भर वापरीं करोड़ रुपारे का वावार साल में पर किसे पनचायक में हैं और उसमें दिनेज लह्राणी הם जो ईक उनकी अलफ से पंचायक है तो बात यह है कि यहां पे सब कारोबार होता है ठीक है सांती बुरोग सब चीजे रहती है यहां के ब्यापारियों को एक आदब यह है कि थोड़ा सा जीस्टी वगेरा बचाने के लिए वह लोग कच्छा पका माल ले लेते हैं अब वहां माल जो ऊड़ जाता है चोरी हो जाता है तो उसकी कंप्लेंट करने में यहां पर दोगान पंचाइद वालों के पास जाने में डरते हैं तो कभी कभी बड़ी बड़ी गड़ना हो जाती है अब यह मेरे पास एक गड़ना इत्ती किशोर और विक्के मैंने उत्ता कोई नाम नहीं लिया वो कहां पर रहिचा है वो आदमी काफी डेंट से दादा गिरी करके ब्याबार कर रहा था पंचाइद वाले लोग जाए तो उनको भी दूदा कर दे के भगा लेता था तो ये बात मेरे पास पहुची कि किस तरह से असल में हुआ ये कि कोई केरल वाला प्याबारी इन से माल लेके गया उसमें दिया है कि मैंने नहीं बेजा गया इन लोगों ने उसको क्या किया थे हैं भी सुबह में ने पैपड़ा कि आपने हमारे आने के बाद उनको पैसे लेकिन हुआ है कि उसी एक ही आदमी को दिए 25,000 रुपर मिले हैं बाकी लोगों को पैसे नहीं मिले उसको पैसे क्यों मिले तो कि जो दलाल लेके आया था उसको मार के भगाया इसनी फिर बात में पंचायर उसके पास में तो पैसे मिले अब यो बाकी लोग जो हाथ उनकी दुकान वगेरा पर हमने उड़ी उठाई कि उनकी दुकान की वह एडिर डालते हैं चैलिया साइब मंदर मीर पुरानी कोस्टाफीज पुरानी कोस्टाफीज जो है पांचो मीटर दूर है फिर इसकी जो दुकान है वहां से 1000 मीटर दूर है तो यह पैसे देकर चले जाते हैं कि आम मां बेज़ देना उसका फाइदा यह उठा कर रहे हैं तो इसको तो क्या इसकी कोई लादत नहीं है कुछ नहीं है तो इस प्रकार से यह कर रहा है अब आज सुबहें मेरे जूश पढ़ने के बाद मुझे बदाए कि एक आद्मी को पैसे मिले हैं अब मैं दूसरी बड़ी बात आपको बदाता हूं शनिवार की बात बदाता हूं शनिवार के दिनेज लहरानी के साथ था ब्यापारी उनके पास आई कि 10,000 पीस चूरी होगे यह बहुत बड़ी बात है 10,000 पीस नुतलब तीस लाग रुपे का माल होता है मेरे साब से अगर 300 आपना करके ब्यापारी एक मुकेस दूलुमज है वो लिखाते है 4,181 अब 10,000 पीस बादी काम के बादी कम रेंडर कहां ले तो ब्यापारी यहां पर क्या सुचता है कि जो पंचायत का अध्यक्स है और मुझे सीधा सीधा माल दिलाने जो भी है मैं करने के लिए दया हूं मैं कि आप नहीं कर रहा हूं तो इस तरह की कोशिश होती है अब हमको यह का गया है कि आप दो दिन दिन न्यूस मत पड़ो क्यों कि चोड़ बाद जाएगा चोर जो है अब उसमें भी इसका नाम आले वाला था पहले वो रिक्षाला गोरा था मैंने इसको पीस दिये मुझ तो इस तरह से यह सब जो गोरग दंदे चल रहे हैं इसमें जो छोटे-चोटे ब्यापरी हैं तो बड़े ब्यापरी हैं जिनके नौकर रहे हैं तो उनके खर्चे बहुत हैं अचा बाकिये बोलता है मैं बजार खराब कर रहा हूं तो आप बजार में साथ चलिए आधी चाहते हैं कि आप इसको खत्म करके दो अब उनकी जलती यह है कि वह आगया नहीं चाहते हैं को भी बोलें कि आप छोड़ो दो जाने दो तो ऐसे करके जो इसका मनोगल बढ़ गया है एक शुंद ब्यापारी है दूसरी लाटी कली है वो लाटी कली में क्या होता है आपने इसको दिया सिर्ने के लिए वो उसमें से आपके दोजार पील आपकी माथ का मंदर के उसको निकाल करके बेज देता है तो वहाँ पर यह जो गुरत दंदर चल रहा है व्यापारी उसको भी सह लेते हैं लेकिन यह जो माल है कि आपका माल चूरी हो गया आपके सामने उसको कि विए कोसिशी करें कि वहां से घ्रकी करते हैं लगी के परिस निकार ना है अंहीए भी प्रुज पूल्स के यह करते कि शवान हिसा इक यह करते हैं ठीक्ट को branिशन दIELब बहुत कुछ हो जाता है इसमें भी असे ही हुआ जब रविवार को यह लिखी गई अब ये जो आदमी है किशोर और विक्की शाम को जो लिखी जाने थी पहले तो गोपी वाजवाजी ने लोकल कंट्रोल ठाना कंट्रोल डीजिटी पी कंट्रोल वाज़क पोन के उसके पीछ लिखी भी था तो बहुत सारा दवाव डालें दूसरी कर बोले नहीं अब यहां मुझे बताया गया कि आना माल मुझे मिल गए तो इस आत्मी का जो नाम आ रहा था नहीं आया तो नहीं आया तो उसने यहां तो पीस दे दिया निकाल करके यहां तो पिर वो कुछ उसके नहीं करते हैं वो शुद्ध काम करते हैं अगर हम किसी ब्यापारी के किलाब भूल से पढ़ दिये हमने तो हम आफे मांग लेके तेयार है लेकिन यह आनमी जो है यह पूरी घरवट कर रहा है बजार के अंदर और इसने पूरी खराबी पहरा के रखिए ब्यापारी अपना सब्सक्राइब करते हैं और जिसको मैं पूरे ताकत से मतलब मेरे को बगवाद जिनी जांकारी समझ देगा उसे सब्सक्राइब मैं उसको पूरे मुद्धे को अठा रहा उं उठाता रहा हूं इसमें अब जो पास नमपर के वड़े विजुर्ण हैं वो पाधिके दिनी के संक्षक नहारे अजुनाओ के वयुक्त रहते हैं साथ में रहते हैं इसलिए कश्य साह्या व्यापार और यापिजुच अज़ी दूसरी बात ऐसी होगी है कि कोई नेता है नहीं हमारे पास आपके साथ पुली स्टेशन चले या आपको कोई मदद करें तो उसका खामिया जा अब जो चुना होने वाले है ना तब पड़ेगा मुझे था कर रहें कि अब बताय है तो सब नहीं कर तो आप तो इस मामने को उजा था कर रहे हैं लोगों करें ना जाता यह जब फ़र चलते हैं लेकि जब भावठी खुल के सांवने नहीं आ रहिए उस प्याना चाहिए कि ब्यापारियों के आगे ना आने से चौर उच्चोकों की ठाकत बढ़ रही है वह तो तो दुकान कंचाइट क्या करेगी बहुत बार ये दुकान कंचाइटों के पास जाते नहीं है उनको फक्का काम करना चाहिए क्योंकि वो सामने अले के पर रखता है लेकिन ये जो ब्यापारी उपर पड़ती है इसके लिए भी जारे कहीं नहीं कर लेते हैं लेकिन उनका खामिया उनको बहुत बुरी तरह से भुगतना पड़ रहा है जैसे कि अब ये दस अजार पीस जो मैंने बताया आपकी कमार तूट जाएगी आपकी जिंदगी पर कमाई ये दस और पर कमा नहीं सकते हैं ये कोई चोटी बात नहीं है आप देजवी साल में पर कमा के दर में रखेंगी आप यह बहुत बड़ी कटना है चल रही है और ये जैसे लोग है यह को टरानी की कुछिश कर दें तो अभी तक कोई ब्यापारी हमारे पास भी नहीं कि भाई आप अच सब्सक्राइब नहीं चाहते हैं तो ब्यापारी उससे डर जाते हैं और यह बात पुलिस नरिक्षक को भी बताई बड़े सावों को भी मंग जांकारी देते लेते तेंट वर्ड तो उसके कारण से कोई सब्सक्राइब लेना पड़ता है और कभी तीन अभी इस कंप्रेंट को लिखने में तीन निन चार दिन हो गए तो इसकी खराब हो जाती और बैबारी जाना नहीं जाता इसलिए 10-15,000 का माल चोड़ी हो गया अब उस दिन कटना होगी थी आप निक्षा में एक पासल रखा अब जानकरी जो कि इस मामिया से जुड़ी हो जो कि आगे चले के सामने या फिल ना वैपारी से क्या पीड़ाइगी वैपारी कहीं नहीं करती करते हैं तो अब यह तो मोदी जी जिसे हैं दिन पर दिन पका करो बार होता जा रहा है तो उस एजाद के इनको चलना चाहिए उसका फायदा ही होगा जो चोटे-चोटे दुखांदा रहे वो कुदी बात देंगे जो इनको तकलिप पहुचा रहे जब पका काम समने होगा सबसाफ होगा ऐसे तो कि दिन यह लोग जो चोरी का मात लेके जा रहे हैं यहां के ब्यापारी मों लोगों को भी सालदान करता हो जो यह गलत काम कर रहे हैं उनको बंद करके थोड़ा पुड़ा अपना काम सीधा कर लेना चीज़ मैं सको हूँगा को राजी आपका धन्यवाद है बहुत लेकिन मैं यहां से आपके इस चैनल के मत्यम से हमारे मित्र है गोपी रावड़दास वादवानी दिनेश अरजन दास जहरानी अनील मुखी अनील कामरा मैं लोगों से निवेदन करूँगा आप इन सब चीज़ों में सक्री हो जाए कि आप लोगों से डरते हैं और वैपारियों की मदद करिए वाइसा काम और मैं वेपारियों से निवेदन करूंगा आप इन लोगों की मदद देने होगा यहां पर दो औरकनारी के ऑनवा स्बादिया हों कि यह जो चाहता है यह IDS का कोशिश की जा रही है और इसके खिलाम अवाज उठाए और इसकी शिकायत भी करें अगर आपकी पुलिस में इसकी जंद नहीं ली जाती तो आपके लिए और भी जो है नहीं दर्वाजे खुले हैं वहां पर जा सकते लेकिन अगर आज इस घटना को नहीं हो कर गया तो आगे सुनाव के वक्त वैपारियों के पाढ़ जाते हैं और बड़ी ताकन दिखाते हैं कि वैपारी मंदल के साद हमें वैपारियों के साद आज गाति हें तो आज जब ये धरे मामियों को यह जो नेता है उससे वँंचित नसर आ Mangiore ईका, तो आदक्षिन 맞아 ने से उन्यसाइक का कड़ाब करेंगे तो इमाम के आगे जांगे बड़ेंगे उसा खामियाजा शहर के व्यापालों को ही भुगतना पड़ेगा